नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बताएंगे कि इंक जेट ग्लिटर और इंक जेट मेटलिक पेपर पे आपको प्रिंट कैसे करना है सबसे पहले आपको इंक जेट मेटलिक पेपर और या फिर इंक जेट ग्लिटर पेपर लेना है ये A4 size है plain paper इसको आपको पहले print करना है अपने इंग जेट printer पे ये Epson का printer है इंग जेट printer आपको इसको पहले print करना पड़ेगा ये print किया हुआ paper है इंग जेट glitter वाला paper इंग जेट metallic वाला paper अभी इसको हम fusing करेंगे इसको आपको 160 degree Celsius से लेके 170 degree Celsius के बीच में रखना है और 25 से 35 सेकंड के आसपास यहाँ पे मैंने settings किया है 166 degree Celsius और 30 सेकंड के लिए आपको यह paper को एना ऐसे पील करना है और paper पर ऐसे रखना है और इसके उपर silicon या teflon sheet रखना है print आप जो भी करोगे वो without mirror image है वो mirror image नहीं है और यहाँाँ है पहाँा है पैए यहाँाँएब्ट नहीं नहीं हाँएब्ट हुआ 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 हैं ठाल ठाल प्ट्सक बाम प्ट्सक्ट यह आप देख सकते हो यह ग्लिटर इफेक्ट है और यह मेटलिक इफेक्ट आया है डार्क फैब्रिक के उपर फैंक यू पेपर इन फिल्म्स द्वरा बनाया गया यह वीडियो और अधिक जानकारी के लिए कॉंटेक्ट कीजिए इस नंबर पर 983399772